जो प्रधानमंत्री को आपने चिट्ठी लिखा है, जो आप hemant soren को क्लीन चिट आप दिए हैं कि भाई भ्रष्टाचार के मामले में आपने भेजा है, ये गलत भेजा है, उनकी सरकार को आप बहाल करिए, ये आपसे गलती हुई है। तो ये तो जिस पार्टी में आप हैं, बीजेपी में हैं, पार्टी के खिलाफ आपकी आवाज चली गई ना।
तो एक चुनी हुई सरकार, एक चुनी हुई सरकार मतलब jmm को कौन वोट देता है? गरीब लोग हैं, आदिवासी लोग हैं।
यहाँ के लोग
लेकिन आज उनकी सरकार को आप अपदस्थ करके, उनको गलत तरीके से फंसा करके आप जेल भेजते हैं, तो ये कहाँ का कानून है?
बीजेपी के पक्ष में आप वोट नहीं मांगेंगे अभी?
नहीं नहीं, मैं क्यों जाऊंगा, मैं वोट क्यों मांगने जाऊंगा?
नहीं, लोकसभा का चुनाव चल रहा है।
नहीं नहीं, यहाँ तो उपनिवेशवाद बीजेपी चला रही है।
जो सवाल आपने उठाया है, जब ये चिट्ठी लिखते हैं, जब आप कहते हैं तो लोग कहते हैं कि भाई आप jmm के साथ सुर में सुर मिला रहे हैं और shailendra mahto की टिकट की अपेक्षा थी, बीजेपी नहीं दिया, तो अब वो jmm से टिकट पाने के लिए इस तरह की बात कर रहे हैं।
अब jmm किसको टिकट देगा नहीं देगा वो उनका पार्टी की बात है।
लेकिन आप अपने अंदर की आवाज सुनकर आपने सवाल उठाया
नहीं, मैं तो शोषण, झारखण्ड पर शोषण होगा, झारखण्ड पर जुल्म होगा तो shailendra mahto बोलने से पीछे नहीं रहेगा।
कि क्या आप hemant soren की रिहाई के लिए क्या रणनीति व क्या कौन किस तरीके से आप आंदोलन की, सिर्फ चिट्ठी लिखने तक सीमित है कि आगे आप आवाज उठाएंगे? नमस्कार, सोशल संवाद में स्वागत है। मैं शशि भूषण। लोकसभा चुनाव का वक्त चल रहा है और रोज नए नए राजनीति में एक तरीके से झारखण्ड के अंदर बदलाव हो रहा है। हम झारखण्ड की राजनीति पर बात करेंगे। हमारे साथ पूर्व सांसद shailendra mahto हैं और इसके साथ ये बीजेपी के नेता हैं और कुर्मी समाज के बड़े एक तरह से धरोहर हैं और झारखण्ड आंदोलनकारी, झारखण्ड आंदोलन में इनकी एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका रही है। इन्होंने एक चिट्ठी लिखा है सीधे प्रधानमंत्री को, और प्रधानमंत्री को इसलिए लिखा है, इनकी चिट्ठी की इंपॉर्टेंस इसलिए बढ़ जाता है कि ये बीजेपी के भी वरिष्ठ नेता हैं और कई बार जो है इस तरीके के इन्होंने बीजेपी के लिए भी कार्यकारिणी का जब बड़ी बैठक हुई थी उसमें भी इन्होंने रिप्रेजेंट किया, इनको इनकी बातों को नज़रअंदाज नहीं किया जाता। प्रधानमंत्री को चिट्ठी लिखा है कि झारखण्ड में जो आपने hemant soren को जेल भेजा है और उनकी सरकार जो गई है उसको बहाल करे सरकार, क्योंकि ये एक तरीके से नाइंसाफ़ी है, क्योंकि आपका भ्रष्टाचार के खिलाफ जो अभियान चल रहा है वो निष्पक्ष नहीं है, भेदभाव है। एक तरफ आप एक एक व्यक्ति को राज्यपाल बनाते हैं और दूसरी तरफ hemant soren को आप जेल भेजते हैं। तो इन्होंने क्या कुछ कहा है और इनकी चिट्ठी से झारखण्ड के राजनीति में एक तरीके से चर्चा होने लगा है, बवाल मचा है और बीजेपी कटघरे में आ गई है, इसलिए कि बीजेपी के अंदर से ही आवाज उठी है। तो हम इन्हीं से समझेंगे। सबसे पहले बातचीत के लिए स्वागत है और आपको प्रधानमंत्री को चिट्ठी लिखने की जरूरत के ऊपर।
देखिए, एक <clears throat> सबसे पहले मैं झारखंडी हूँ और झारखंड मेरे रग रग में है, मेरे खून में है। और मैं 20 साल की उम्र से झारखंड की राजनीति के लिए जय झारखंड का नारा बुलंद करता था। और झारखंड में जब भी अन्याय होगा, shailendra mahto यानी मैं खुद इसके पीछे और उसके खिलाफ में, अन्याय के खिलाफ में मैं बराबर आवाज़ उठाता रहा। और जब झारखंड बना तो मैं सबसे पहले कहा था कि भाजपा का झारखंडीकरण हो।
आपने बीजेपी से कहा था।
मैंने बीजेपी से कहा था।
आप बीजेपी में थे।
मैं उस समय बीजेपी में था, जब झारखंड बना तो मैं बीजेपी में था और बहुत इम्पोर्टेंट नेता था। गोविंदाचार्य, अटल बिहारी वाजपेयी, लाल कृष्ण आडवाणी के समक्ष मैं झारखंड का एक प्रमुख नेता था। लेकिन झारखंड बनने के बाद यहाँ कुकुरमुत्ते की तरह नेता पैदा होते गए, लोगों के पास पैसा आते गया।
बाहर से मतलब मंगाएँगे।
जी जी नहीं, यहाँ के भी जो जो लोग हैं उन लोग यहाँ कोई मंत्री बना, कोई कुछ बना, कोई कुछ बना, लोगों के पास पैसा आते गई और उन लोग के पास राजनीति का एकाधिकरण होते के चला गया।
नेता बाहर से मंगाएँगे।
और मैं तो अपने इस राज्य के लिए, झारखंड की अस्मिता के लिए बराबर चाहे किसी भी पार्टी में रहा, मैंने आवाज़ उठाया। और मैं जब झारखंड खास करके मुक्ति मोर्चा में था, छियानबे में मैं छोड़ा, तो उस समय गोविंदाचार्य भाजपा के एक बड़े नेता थे और उन्होंने मुझे कहा था कि शैलेंद्र तुम बीजेपी में आ जाओ, तुमको हम लोग झारखंड तो आप लोग बोलते ही हैं, हम लोग उसका पूरा करेंगे। तो मैंने उसके बातों को विश्वास किया और छियानबे क्या दो हज़ार दो हज़ार में ये मेरी जो सपना थी और मैं जो झारखंड राज्य में गया, ये ये भारतीय जनता पार्टी में गया, तो ये सपना पूरी हुई।
पार्टी में।
और मैं ये कहानी बताना चाहता हूँ कि हम दोनों <clears throat> मेरी वाइफ को अंठानबे में टिकट मिला, तो मैंने सड़क से अब मेरी पत्नी संसद में, दोनों ही मिलकर सड़क से संसद तक हम लोग ने संघर्ष किया अलग राज्य के लिए।
आवाज़ उठाया झारखंड के लिए।
और आपको ये भी मैं बताना चाहता हूँ कि झारखंड अलग राज्य को जिस समय अंठानबे में अलग बिल जब आया, बिहार राज्य पुनर्गठन आयोग, तो उस समय इसको ठंडे बस्ते में डालने का काम कर दिया था। और उस समय मेरे <clears throat> जब छत्तीसगढ़ और उत्तराखंड का बिल पेश हुआ और ऑल पार्टी मीटिंग में, इसलिए कि उस समय आरजेडी और मुलायम सिंह यादव और सीपीएम, ये लोग जब पार्लियामेंट में विरोध किया तो विरोध करने से ऑल पार्टी मीटिंग में खास करके झारखंड अलग राज्य को ठंडे बस्ते में डाल दिया।
उधर देख के बोलिए।
और ये बात जब मेरे कानों में सुनाई पड़ी तो मैंने मेरी <clears throat> वाइफ को आभा महतो को कहा कि कल जैसे ही उत्तराखंड और छत्तीस का छत्तीसगढ़ का बिल पेश हो गया तुम वहाँ पर बगावत करना। और हुआ, होने के बाद वहाँ पर इन्होंने कहा कि जब तक झारखंड राज्य का बिल पेश नहीं होगा तब मैं यहाँ मैं पार्लियामेंट से मैं यहीं पर आत्महत्या कर लूँगी। तो उस समय खुराना जी संसदीय कार्य मंत्री थे, फिर वहाँ पर सारे बीजेपी के सांसद लोग जमा हो गए। फिर बिल पेश करके आडवाणी जी अपना पार्लियामेंट के जो कार्यालय है उसमें वो रूम में चले गए थे। फिर आडवाणी जी आए, फिर आडवाणी जी आने के बाद उन्होंने एश्योरेंस दिया कि कल मैं कल कैबिनेट की बैठक बुलवाता हूँ, आज मैं प्रधानमंत्री से बात करता हूँ।
झारखंड का बिल होगा।
और दूसरे दिन फिर नौ बजे वाजपेयी जी के कार्यालय में फिर से वहाँ पर कैबिनेट की बैठक हुई और उस बैठक में पेश हुआ कि हमको बिल पेश करना चाहिए, वनांचल बिल पेश करना चाहिए, है ना। इन लोग तो वनांचल का ही नाम दिया था।
बीजेपी।
तो उसके बाद ये तो आभा महतो के प्रयास से ही हुआ ना, फिर दूसरा दिन बिल पेश हुआ।
ये तो झारखंड अलग होने की हाँ।
तो ये नहीं, मैं इसलिए बता रहा हूँ बैकग्राउंड कि लोग को जाने कि shailendra mahto और उसकी पत्नी ने क्या किया। आज तो बहुत नेता बहुत कुछ बात करते हैं ना, श्रेय लेते हैं, लेकिन उनका श्रेय कहाँ है?
बहुत लोग श्रेय ले रहे हैं।
वहाँ तो गुमनाम जैसे रहते थे सब लोग, कभी कुछ कुछ नहीं बोला। और यहाँ आजकल लोग अखबार में बहुत से पेपर छपवाते हैं, लेकिन ये तो झारखंड राज्य फिर बना, बिल पेश हुआ और ये बिल पेश होने के बाद ये जो तेईस साल में तेईस साल में आज यहाँ भाजपा की भी सरकार बनी, jmm की भी सरकार बनी, लेकिन मेरा ये कहना है कि हम लोगों को जो झारखंड राज्य की अस्मिता, यहाँ के लोगों के कंधे में उसका भार देना, उसके नेतृत्व में चलना, ये तो काम करना चाहिए ना।
मेरा आ, मेरा सवाल सीधा सा ये है, आपने हमें बैकग्राउंड बताया झारखंड के आंदोलन में क्या भूमिका रही है। मेरा सवाल सीधा सा है कि जो आवाज़ आपने उठाई है, जो प्रधानमंत्री को आपने चिट्ठी लिखा है, जो आप hemant soren को क्लीन चिट आप दिए हैं कि भाई भ्रष्टाचार के मामले में आपने भेजा है, ये गलत भेजा है, उनकी सरकार को आप बहाल करिए, ये आपसे गलती हुई है।
तो ये तो जिस पार्टी में आप हैं, बीजेपी में हैं, पार्टी के खिलाफ आपकी आवाज़ चली गई ना, तो आपने पार्टी के खिलाफ जाने की जहमत क्यों उठाई और कैसे आपने hemant soren को क्लीन चिट दिया? आप जो आपका तर्क है वो आप पेश करें।
देखिए, सीधा सीधी बात है, मैं पार्टी में हूँ या नहीं हूँ मुझे नहीं पता। आज तक मुझे भाजपा के द्वारा कोई <clears throat> कार्यकर्ता खा, खास करके प्रदेश कार्यालय से मुझे कोई लोग सूचना नहीं देता है। मेरी वाइफ जाती है वो,
लेकिन आप भी राष्ट्रीय कार्यकारिणी परिषद की बैठक उसमें तो आप हिस्सा लिए, अभी गए थे दिल्ली।
नहीं ना, मैं हिस्सा मैं हिस्सा लिया नहीं लिया ऐसा बात नहीं है, लेकिन बात यह है कि पार्टी में रहकर भी मैं जो जो सच्चाई के है उस सच्चाई को मैं ले जाऊंगा। इसलिए कि अटल बिहारी वाजपेयी ने मुझे कहा था, जब नरसिम्हा राव वाला जब घटना हुआ था तो बोला था कि शैलेंद्र सच बोलना चाहिए, तो मैं आज उस रास्ते में अडिग हूँ और मैं सच बोलूँगा कि यदि यहाँ पर यदि यहाँ पर झारखण्ड में कोई भी अन्याय होगा, hemant soren, मैं ये दुनिया जानता है कि मैं झारखण्ड मुक्ति मोर्चा में सांसद था, 89 में, 91 में दो बार मैं सांसद था, झारखण्ड के लिए मैं आंदोलन किया हूँ, झारखण्ड राज्य बनाया हूँ। लेकिन यहाँ यदि अन्याय होगी, अन्याय मतलब क्या है, जब ये क्या कहते हैं hemant soren, तो उस दिन जब हम लोग आंदोलन करते थे वो बच्चा था, वो पढ़ता था।
hemant soren
लेकिन एक चीज़ क्या है कि झारखण्ड आंदोलन में बराबर हम लोग ने इस बात को रखा कि झारखंडी लोगों को झारखण्ड राज्य के लिए आगे बढ़ाना है, उसकी अस्मिता को पहचान दिलाना है। तो ये तो सारी बातें थी, उसकी यहाँ का जल जंगल जमीन ये उनके हाथ में करना है। लेकिन ये जो दिल्ली वाले लोग हैं ना, दिल्ली वाले लोग हैं, ये लोग हर समय यहाँ के जल जंगल जमीन को छीनना चाहते हैं। तो एक चुनी हुई सरकार, एक चुनी हुई सरकार मतलब jmm को कौन वोट देता है? गरीब लोग हैं, आदिवासी लोग हैं, मूलवासी लोग हैं, यही लोग, ये ये लोग तो कोई बड़े बड़े ठेकेदार नहीं है, बड़े बड़े पूंजीपति नहीं है, बड़े बड़े रसूखदार नहीं है।
यहाँ के लोग
लेकिन आज उनकी सरकार को आप अपदस्थ करके, उनको गलत तरीके से फंसा करके आप जेल भेजते हैं, तो ये कहाँ का कानून है? तो मैं तो इसके लिए मैं कह रहा हूँ कि ठीक है, जब आप उन पर कार्रवाई इंक्वायरी कीजिए, इंक्वायरी करने के बाद यदि वो आरोप उनका सिद्ध होता है तो आप जेल भेजिए ना, कौन मना करता है? ये कानून का राज चलना चाहिए। मैं तो कानून के राज के पक्ष में हूँ। लेकिन हमारे एक विधायक हैं यहाँ जमशेदपुर में, वो सरजू राय, वो कहते हैं कि मैं रघुबर दास के मंत्रिमंडल में था, और उस समय पैंतीस बड़े बड़े घोटाले हुए हैं, लेकिन उस पर कोई कार्रवाई नहीं होती है। ये झारखंड में ये पैंतीस जो घोटाले हुए हैं और बड़े बड़े घोटाले हुए हैं, और उस मंत्रिमंडल का एक सदस्य मंत्री जब ये बात कहता है तो इसमें भिन्नता क्यों?
पार्टी उसकी टिकट काट देती है, वो तो ये भी कहते हैं।
और पार्टी भी उसको टिकट काट दिया। तो ये बात को मैंने रखा है कि भाई जो स्पष्ट है, जो सच्चाई है।
तो आपके मानने है कि रघुवर दास के जो था घोटाले हुए उसको केंद्र की जो प्रधानमंत्री सरकार वो है, ईडी है, उस पर कार्रवाई नहीं कर रही है, hemant soren के जानबूझकर फंसा रही है।
अब इसमें
आप इस बात, वो तो सरयू राय इस बात की कहते हैं।
हाँ तो वो तो वो, वो तो बोल रहा है यार, एक मंत्रिमंडल का सदस्य बोलता है तो उसमें तो सच्चाई है ना है? अब जैसे होता क्या है ना, चोर चोर एक ग्रुप होता है तो पुलिस किसको पकड़ती है? वो चोरों का गिरोह से किसी को पकड़ती है ना, और पकड़ के बोलती है कि सच्चाई क्या है बताओ। तो उसमें तो उस मंत्रिमंडल में मैं <clears throat> उसमें सरजू राय बोल रहा है कि ये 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 हुआ, तो हुआ तो वो सच है या सच, उसमें कार्रवाई होनी चाहिए, इंक्वायरी होनी चाहिए, लेकिन आज तक उस पर नहीं हो करके आप एक चुनी हुई सरकार के मुख्यमंत्री को राज्यपाल भवन में ले जा करके इस्तीफा दिलवाते हैं और गिरफ्तार करते हैं। ये तो अन्याय है।
तो मेरा ये कहना है, जो बात आप कह रहे हैं कि आपके हिसाब से जो केंद्र की सरकार है, बीजेपी की सरकार है, जो प्रधानमंत्री की सरकार है, वो यहाँ के जो आदिवासी मूलवासी की सरकार है उसके साथ दबा रही है, अन्याय और अत्याचार कर रही है।
ये शुरू से होते आया है, ये नई बात नहीं है। अंग्रेजों के ज़माने से जब बिहार था, बंगाल था, ये उड़ीसा के अधीन जब था, तो शुरू से यहाँ के जल जंगल जमीन को लूटा है, यहाँ के राजनीतिक अधिकारों को तहस नहस किया गया है, और शुरू से दमन शोषण का चक्र यहाँ चलते रहा है। और आज भी और आज भी यहाँ पर केंद्र सरकार ये दमन चक्र चला रही है, और उसका विरोध मेरा जिंदे जिंदा रहते जब तक श्वास है तब तक मैं उसका विरोध करूँ।
जब
और आज मैं ये आपका <clears throat> सोशल संवाद में ये घोषणा करता हूँ कि यहाँ रघुवर दास बनाम hemant soren ये मुद्दा चलेगा,
हम्म, हम्म, आप उठाएंगे तो बीजेपी के पक्ष में आप वोट नहीं मांगेंगे अभी?
एकदम उठाएंगे। नहीं नहीं, मैं क्यों जाऊंगा, मैं वोट क्यों मांगने जाऊंगा?
नहीं, लोकसभा का चुनाव चल रहा है।
नहीं नहीं, यहाँ तो उपनिवेशवाद बीजेपी चला रही है। यहाँ अभी के राज्यसभा का टिकट किसको दे दिया?
हैं?
प्रदीप वर्मा को।
और जितना बहुत से बीजेपी में अंदर अंदर इस बात को उठा रहा है कि हरियाणा का आदमी संजय सेठ को दोबारा दे दिया, तो ये, ये क्या है? तो यहाँ तो सब उपनिवेशवादी लोगों को यहाँ भरा जा रहा है और इस खिलाफ इसके खिलाफ में shailendra mahto बराबर या झारखंड आंदोलन उसी के लिए ही था कि यहाँ के जो लोग हैं, आप दीजिए ना भाई, जो लोग बाहर से आकर के यहाँ बसे हुए हैं, है ना, जिसको आज वो मूलवासी कहलाता है, आप उसको राजनीति में आगे लाइए।
जब हम्म हम्म।
जिस तरह से बिहार में आप बिहारीकरण किए हुए हैं भाजपा का, बंगाल में बंगालीकरण है, तो दूसरे दूसरे प्रदेशों में वहाँ के जो स्थानीय लोग हैं उसको लेकर के आप राजनीति करते हैं, लेकिन झारखंड के लिए आपका अलग दृष्टिकोण क्यों है?
जब ये मेरा एक सवाल ये है कि अभी जो एक आंदोलन आपका चल रहा था कुर्मी समाज का, आप अभी बड़ा जुटान भी हुआ, कहा जा रहा था कि भाई बीजेपी उसी दबाव में फिर से जो है कुर्मी कैंडिडेट को घोषित किया यहाँ जमशेदपुर से, इसके बाद भी आपकी नाराजगी आप लोगों की दूर नहीं हुई? आप
अरे जमशेदपुर में एक कैंडिडेट तो दिया, वो तो लास्ट बार भी दिया था, है ना।
तो खुश करने के लिए दिया?
मैं नहीं नहीं नहीं, बीजेपी क्या करता है, यहाँ दो बार दो उड़िया कैंडिडेट को दिया था, है ना। जब उड़िया कैंडिडेट यहाँ नहीं जीता जमशेदपुर में, एक बार दिनेश षड़ंगी सुमन महतो के साथ लड़ी थी, ए, लड़ा था, तो सुमन महतो जीत गई। एक बार दिनेशानंद गोस्वामी को भी लोग बीजेपी दिया महतो को हटा करके, तो इसलिए फिर से महतो को लाया गया 2014 में, है दवा में नहीं, वो सीट जीतने के लिए, सीट जीतने के लिए आप 14 सीट में एक सीट में क्या होता है?
बोला गया कि दबाव में दिया गया, कुर्मी को खुश कर, तो कुर्मी अभी भी नाराज रहेगा,
आप हजारीबाग दीजिए, धनबाद दीजिए, रांची दीजिए, रांची में रामटहल चौधरी का टिकट आपने काट दिया।
नहीं दिया।
तो जहाँ पर आज आठ लोकसभा, आज वो आठ झारखंड में चौदह में आठ लोकसभा है जहाँ कुर्मी लोग का एक निर्णायक वोट है, लेकिन आप सिर्फ जमशेदपुर दे करके क्या क्या दिखाना चाहते हैं कुर्मी को?
तो चलिए मुद्दा थोड़ा सा डाइवर्ट होगा, उस पर हम आते हैं। जो सवाल आपने उठाया है, जब ये चिट्ठी लिखते हैं, जब आप कहते हैं तो लोग कहते हैं कि भाई आप jmm के साथ सुर में सुर मिला रहे हैं और shailendra mahto की टिकट की अपेक्षा थी, बीजेपी नहीं दिया, तो अब jmm से टिकट पाने के लिए इस तरह की बात कर रहे हैं। Hemant soren को एक तरीके से वो भ्रष्टाचार से क्लीन चिट देते हैं और बीजेपी पर निशाना साधते हैं। इस आरोप को किस तरीके से देखते हैं?
देखिए, मैं ना चुनाव लड़ूंगा, ना लड़ने का मैं, मेरा मैं <clears throat> आ, ये पिछले कई वर्षों से मैं अपने लिखने पढ़ने और किताब लिखने जनजागरण में लगा हुआ हूँ, और मैं किसी भी पार्टी का टिकट लेके चुनाव लड़ना मैं मेरे मेरा सपना नहीं है, है ना।
और जन जागरण में लगे।
मैं जीवन में चार लोकसभा लड़ा, जिसमें दो बार जीता। मेरी पत्नी तीन बार लड़ी, दो बार जीती। तो हम लोग पति पत्नी चार बार हम लोग जीत चुके हैं लोकसभा। लोकसभा का हम लोग और झारखण्ड राज्य भी हम लोग बनाया, है ना। मेरा पत्नी ने रांची हवाई अड्डा को बिरसा हवाई अड्डा के नाम पर नामकरण करवाया लोकसभा में प्रश्न उठा करके।
नामकरण करवाया।
उसके बाद वनांचल को मैंने झारखंड नाम
से झारखंड करवाया।
झारखंड करवाया। उस समय लालू प्रसाद यादव, राबड़ी देवी मुख्यमंत्री थी, जब झारखंड अलग राज्य हो रहा था तो। और मैंने तर्क दिया था कि झारखंड क्यों होना चाहिए। इससे भी भाजपा वाला लोग मुझसे आज से नहीं, उस जमाने से वो लोग आज तेईस साल से रूठे हुए रहते हैं। तो मेरा तो सैद्धांतिक लड़ाई है उन लोग से, नहीं है ऐसा बात नहीं है। तो आपका सवाल था कि मेरा चुनाव लड़ने का नहीं है।
मतलब आप कह रहे हैं हाँ। टिकट पाने के लिए आप कर रहे हैं ऐसे।
नहीं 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 नहीं, मुझे कोई ज़रूरत नहीं है टिकट का, ना मैं चुनाव लड़ना चाहता हूँ।
मतलब jmm टिकट देगा तो आप नहीं लड़ रहे हैं।
नहीं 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 नहीं।
आपने अपनी आ,
अब jmm किसको टिकट देगा नहीं देगा वो उनका पार्टी की बात है।
लेकिन आप अपने अंदर की आवाज़ सुनकर आपने सवाल उठाया।
नहीं, मैं तो शोषण, झारखंड पर शोषण होगा, झारखंड पर जुल्म होगा तो shailendra mahto बोलने से पीछे नहीं रहेगा, उसका प्रतिवाद करेगा।
तो क्या फिर से आप आदिवासी मूलवासी को एक करेंगे आंदोलन करने के लिए?
मैं तो झारखंडी, देखिए मैं शुरू से बोल रहा हूँ, इस कोल्हान में jmm का यदि झारखंड आंदोलन का 1978 से लेके आंदोलन का पौधारोपण किया है और लोगों को जगाया। मैं उस जमाने में निर्मल महतो को पार्टी में लाया, कृष्णा मांडी को लाया, सूरज सिंह बेसरा को लाया और ये लोग सब नेता बना। आज के दिन में वो लोग भी आज महारथी है, इतिहास में इन लोग का नाम है। और आज जो jmm जितना ही कह रहा है, ये तो हम लोग का लगाया हुआ पौधा है। अब पौधा को उठना चाहिए और
तब उखाड़ने की कोशिश हो रही तो फिर क्या उसमें सींचेंगे आप? क्या करेंगे आप लोग?
सींचेंगे नहीं। मैं तो आंदोलन की बात करूंगा, शोषण की बात करूंगा, जुल्म का बात करूंगा, यहाँ झारखंड में अन्याय होगा उसकी बात करूंगा। मैं तो jmm में भी आज बहुत से दलाल लोग घुस गए हैं, यहाँ भी वही हाल है, नहीं है ऐसा बात नहीं है। jmm बहुत स्वच्छ है और हेमंत के ज़माने में jmm का बहुत सा चेहरा आज बदल गया है, वहाँ भी घुसपैठी हो गई है jmm में।
नहीं है। पुराने लोग पीछे छूट गए हैं।
पुराने लोग छूट नहीं, वहाँ भी यहाँ की जो खास करके झारखंड का जो ये सैद्धांतिक चीज़ें हैं, जब हम लोग झारखंड आंदोलन करते थे, जो हमारा चुनाव घोषणा पत्र में जिस जिन चीज़ों को लेकर के हम लोग आगे बढ़ रहे थे, बहुत सा चीज़ आज नहीं है, आज जैसा का तैसा पड़ा हुआ है।
मेरा लास्ट सवाल अंतिम आपसे यही रहेगा कि क्या आप hemant soren की रिहाई के लिए क्या रणनीति व क्या कौन किस तरीके से आप आंदोलन की, सिर्फ चिट्ठी लिखने तक सीमित है कि आगे आप आवाज उठाएंगे इस चुनाव में?
देखिए, मैं तो इस चुनाव में आवाज़ उठाऊंगा, आवाज़ ये उठाऊंगा कि रघुवर दास की जो मामला और ख़ास करके सरजू राय बोल रहा है, मेरा तो आधार वही है।
तो वो तो राज्यपाल बन गए, उन पर तो चलेगा नहीं छह साल जब तक है,
तो इसीलिए तो उनको भेज दिया गया, इसलिए कि छः साल उनका उन पर एफआईआर नहीं होगा जब तक राज्यपाल रहेंगे।
जब तक राज्यपाल रहेंगे।
तो ये तो कोई पाप करके ये तो कुछ दिन बच सकता है लोग, लेकिन
तो क्या इसके लिए आप गांव-गांव जाके झारखंडी जनता को बताएंगे?
मैं झारखंडी जनता को बताऊंगा कि भाजपा के कार्यकाल में ये जो सरजू राय बोला है, ईडी को उन्होंने लिख के जो दिया है, तो इस पर जांच होनी चाहिए, स्पष्ट होना चाहिए, यहाँ एक तरफा तो नहीं होना चाहिए ना। और उसके बदले यदि कोई बोल रहा है तो एक दूसरा मुख्यमंत्री को जो गरीबों द्वारा चुना हुआ सरकार को आप उसको आप डाल दे रहे हैं। और मैं ये भी बता रहा हूँ, पिछले पाँच बरस में hemant soren से कभी मेरी बात नहीं हुई है, कभी बात नहीं हुई है, और ना jmm के कोई बड़े नेताओं से बात हुई है, कहीं नहीं हुई है।
बड़े नेता से
लेकिन मुझे अन्याय लगा कि ये इनको जेल भेजा गया और सरजू राय जो बात बोल रहे हैं, तो इन बातों का एक जांच होनी चाहिए, समीक्षा होनी चाहिए, क्योंकि ए, कोई भी राजपाट जब चलता है तो उसमें भी थोड़ा सा निष्पक्षता होनी चाहिए।
होनी चाहिए। मेरा एक सवाल है जो सरयू राय की आप बात कर रहे हैं, इन्हीं मुद्दा को लेकर जो उनकी प्रदेश स्तरीय कार्यकर्ता बैठक हुई, इसमें बड़ा ये सारे सवाल उठाए गए सरकार को लेकर। ये भी प्रस्ताव दिया है कि जमशेदपुर से वो अगर लोकसभा चुनाव लड़े, ये प्रस्ताव उनके लोगों ने दिया। हालांकि वो एक्सेप्ट करते हैं कि नहीं करते हैं, उन पार्टी का अपना मामला है। हालांकि उन्होंने कहा कि मेरी अभी इस तरह की औकात नहीं है कि हम घोषणा कर दें। तो क्या वो चुनाव लड़ते हैं? तो इस मुद्दे पर आप समर्थन करेंगे उनको?
देखिए, चुनाव लड़ना नहीं लड़ना सरजू राय का अपनी निजी मामला है, है ना, निजी मामला है।
जो मामले उन्होंने उठाया है, इन मामले पर अगर वो
लेकिन <clears throat> मैं अभी राजनीति में मैं किसी के पक्ष में नहीं हूँ, किसको समर्थन करूँ किसको नहीं करूँ, मैं एकदम न्यूट्रल हूँ। लेकिन ये सरजू राय क्या कहते हैं, रघुवर दास बनाम hemant soren की बात को मैं रखूँगा,
मतलब उनकी आवाज में आवाज आप मिलाएंगे उनके साथ।
मिलाएंगे।
तो धन्यवाद। आप देख रहे थे पूर्व सांसद shailendra mahto का जो सवाल इन्होंने उठाया है। आप मान के चलिए कि झारखण्ड के राजनीति में ये जल्दी सवाल खत्म नहीं होने वाला है। इस लोकसभा और विधानसभा चुनाव में गूंजेगा और झारखण्ड के जो आदिवासी और मूलवासी जनता है उस पर कहीं ना कहीं फर्क पड़ेगा। इसलिए कि ये आवाज़ एक पार्टी लाइन से हटकर अलग से ये आवाज़ उठी है, जो झारखंड आंदोलनकारी की आवाज़ है, जो jmm को और झारखंड को अच्छी तरीके से समझती है और बीजेपी के अंदर से उठी है, तो हमें लगता है इसका इम्पैक्ट बहुत दूर तक जाएगा। आप इतनी आसानी से नहीं दबाएंगे और इसका इम्पैक्ट भी चुनाव में देखने को मिलेगा, बीजेपी के लिए सिरदर्द बनेगा। अपने सहयोगी सी एस राममूर्ति के साथ शशि भूषण, सोशल संवाद न्यूज़, झारखंड।